नमस्कार। Doctor B R Ambedkar university के बीए थर्ड ईयर के इंग्लिश लिटरेचर के पेपर थर्ड में जो पहला पार्ट है वो है ऑस्ट्रेलियन लिटरेचर में पोइट्री। तो इस पार्ट की पहली पोइम है The Wild Colonial Boy और इस पोइम को कंपोज किया है डब्ल्यू सी वेंटवर्थ ने। तो आज हम इसी पोइम को पढ़ते हैं। डब्ल्यू सी वेंटवर्थ के बारे में थोड़ा सा जान लें क्या? डब्ल्यू सी वेंटवर्थ का पूरा नाम है William Charles Wentworth was one of the leading figures. ये मुख्य लोगों में से, मुख्य व्यक्तित्वों में से एक था of early colonial New South Wales. Early यानी कि प्रारंभिक उपनिवेश काल के न्यू साउथ वेल्स के। He was an Australian poet, वो एक ऑस्ट्रेलियन कवि था, एक्सप्लोरर यानी यात्री था, जर्नलिस्ट पत्रकार था एंड पॉलिटिशियन और राजनीतिज्ञ था। He was the first, वो पहला था नेटिव बॉर्न ऑस्ट्रेलियन यानी ऑस्ट्रेलिया में पैदा हुआ व्यक्ति टू अचीव अ रेप्यूटेशन जिसको कि प्रसिद्धि मिली ओवरसीज यानी बाहर विदेशों में, एंड अ लीडिंग एडवोकेट और वो एक मुख्य प्रवक्ता था फॉर सेल्फ गवर्नमेंट यानी आत्मशासन का, यानी कि खुद के शासन का, कॉलोनियल कॉलोनियलिज्म से स्वतंत्रता प्राप्त करके स्वशासन का वो वक्ता था, यानी उसको एडवोकेट करता था, उसका पक्षधर था फॉर द ऑस्ट्रेलियन कॉलोनीज. तो ऑस्ट्रेलिया में जो उपनिवेश थे इंग्लैंड के। W C Wentworth was, W C Wentworth था the son of Darcy Wentworth, Darcy Wentworth का बेटा, एंड कैथरीन काउली, उसकी माँ का नाम था कैथरीन काउली, इन दोनों का बेटा था। He was born, वो पैदा हुआ था ऑन अगस्त थर्टीन सेवनटीन नाइन्टी थ्री, तेरह अगस्त सत्रह सौ तिरानवे को। His father, उसके पिता, वॉज अ हाईवेमैन, एक हाईवेमैन थे यानी राहजन थे। Who was shipped, जिनको कि भेजा गया था शिप पर टू सिडनी, सिडनी को। He along with his family, वो अपने परिवार के साथ सेटल्ड, सेटल हो गए एट पारामट्टा, ये एक जगह है सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। वेयर ही बिकेम, जहाँ वो बन गए अ प्रॉस्पेरस लैंड ओनर, एक समृद्ध जमींदार।
W C Wentworth was sent to England. W C Wentworth को इंग्लैंड भेजा गया इन 1802 1802 में। He was educated उसको शिक्षा मिली एट अ स्कूल एक स्कूल में इन लंदन लंदन के। ही रिटर्न टू सिडनी वो सिडनी वापस लौटे इन 1810 1810 में। वेयर जहाँ he was appointed उनको नियुक्त किया गया एक्टिंग प्रवोस्ट मार्शल यानी कार्यकारी प्रवोस्ट मार्शल के रूप में एंड गिवन अ लैंड और उनको लैंड ग्रांट उनको ज़मीन दान में दी गई ऑफ़ 1750 एकर्स 1750 एकड़ ज़मीन उनको दी गई। ही रिटर्न टू इंग्लैंड वो इंग्लैंड फिर वापस लौटे इन 1816 1816 में to get admitted to the bar यानी बार में एडमिट होने के लिए, बार में शामिल होने के लिए, बार मतलब कि जो वकीलों के बैठने की जगह होती है, एडवोकेट्स की बैठने की जगह होती है, अधिवक्ताओं का जो बैठने की जगह होती है उसको बार कहा जाता है। He studied at Cambridge University उन्होंने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में अध्ययन किया। ही सक्सेसफुली कंप्लीटेड उन्होंने सफलतापूर्वक पूरा किया his legal studies अपनी लीगल यानी कि कानूनी पढ़ाई को बाय 1822 1822 तक। इन 1823 1823 में ही पब्लिश्ड उन्होंने प्रकाशित की एन एपिक पोएम एक महाकाव्य कविता, बड़ी कविता लॉन्ग नैरेटिव पोएम होती है एपिक टाइटल जिसका टाइटल था Australasia He became the leading political figure वो एक मुख्य राजनीतिक व्यक्तित्व बन गए ऑफ़ 1820s and 1830s 1820 के दशक के और 1830 के दशक के। ही मैरिड सारा कोक्स उन्होंने सारा कोक्स से शादी की। विद हुम जिनसे कि ही हैड सेवन डॉटर्स उनकी सात बेटियाँ हुई एंड थ्री सन्स और तीन बेटे हुए, यानी कुल दस बच्चे हुए। तो आश्चर्यचकित मत होइए, क्योंकि जिस समय के ये हैं, उस समय सभी के इतने ही बच्चे होते थे। ही डाइड इन इंग्लैंड उनकी मृत्यु इंग्लैंड में हुई इन 1872 1872 में but was buried in Sydney लेकिन उनको सिडनी में दफनाया गया। His other important works are उनके दूसरे प्रमुख रचनाएँ हैं A Coast View Love Words Bold Jack Donohoe and The Wild Colonial Boy जो कि आज आप पढ़ने जा रहे हैं।
अब थोड़ा सा इस कविता के बारे में भी जान लेते हैं। The Wild Colonial Boy is a very sweet and heart touching ballad. तो ये एक बड़ी ही मीठी और दिल को छू लेने वाली बैलेड है। ये ध्यान रखिएगा, ये आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है कि The Wild Colonial Boy is, तो आपको चार ऑप्शन दे देंगे, बैलेड, एलेजी, ओड, सोनेट, ऐसे करके चार ऑप्शन आपको दे देंगे और फिर आपको उसमें से चूज़ करना होगा। तो आपको याद रखना है कि ये एक बैलेड है। बैलेड एक तरीके का डांस सॉन्ग होता है जिस, जो कि मेनली फोकलोर से संबंधित है, यानी लोकगीत जो होते हैं, फोक सॉन्ग्स होते हैं, अक्सर वो जो लोकगीत होते हैं वो गांव में गाए जाते हैं, कहीं लिखे हुए नहीं होते, जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होते हैं। तो उन्हीं में से एक टाइप है वो बैलेड है। हालांकि ये जो बैलेड आप पढ़ रहे हैं ये तो लिटरेरी बैलेड है, लिटरेचर में लिखा हुआ है, लेकिन गांव में अक्सर बहुत सारे लोकगीत होते हैं जो कहीं लिखे हुए नहीं होते, तो उसी टाइप का एक सॉन्ग होता है बैलेड। तो ये एक बैलेड है। कंपोज्ड जो कि लिखी गई है in plain and simple words, साधारण सरल शब्दों में, एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड और एक स्पष्टवादी, एंड रेसी स्टाइल और रेसी स्टाइल, रेस क्या होती है, प्रजाति होती है, तो अपनी प्रजाति की शैली में। It is one of the Australian best known, best known folk songs. It is ये है one of the Australian, Australia की एक सबसे ज़्यादा जानी जाने वाले फोक सॉन्ग्स में से, यानी लोकगीतों में से, सेलिब्रेटिंग the story, celebrating जिसमें कि प्रशंसा की गई है the story कहानी की, of an Irish born bush ranger, Ireland में पैदा हुए एक बुश रेंजर, वही राहजन लुटेरा, who laid down his life, जिसने के अपना जीवन त्याग दिया, फॉर अ ग्रेट कॉज, एक महान कारण के लिए। It is a story, ये कहानी है, of Jack Doolan, Jack Doolan की, अ वाइल्ड कॉलोनियल बॉय, जो कि एक जंगली उपनिवेश का लड़का था, who stood up, जो कि खड़ा हो गया, अगेंस्ट, खिलाफ, दोज, उन लोगों के, हु कॉलोनाइज्ड, जिन्होंने उपनिवेश बनाया, हिम, उसका मतलब उसके देश का, उसकी ज़मीन का, उसकी जगह का, एंड रॉब्ड, और लूटा, his community, उसके समुदाय को। तो आपको तो मालूम है कि इंडिया को खुद, इंडिया को भी कॉलोनाइज़ किया था अंग्रेज़ों ने और खूब लूटा था। तो इसी तरीके से जैक डूलन की ज़मीन को भी कॉलोनाइज किया गया, उसका उपनिवेश बनाया गया और उसको लूटा गया, जैसे हमारे देश को लूटा गया था, भारत को लूटा गया था अंग्रेज़ों के द्वारा, वैसे ही। ही इन टर्न वो बदले में टर्नड इनटू अ हाईवेमैन एक हाईवेमैन बन गया, यानी राहजन बन गया, लुटेरा बन गया टू रॉब the rich जो कि अमीरों को लूटता था who dispossessed him जिन्होंने उससे छीन ली थी ऑफ़ his land उसकी ज़मीन। एंड रुइंड और बर्बाद कर दिया था his tribal culture उसकी आदिवासी संस्कृति को। अभी भी तो आपने देखा होगा कि हमारे देश में भी बहुत सारे आदिवासी लोग हैं जो कि सरकार के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं, सरकार के ख़िलाफ़ बंदूक उठाए हुए हैं। तो ये उसी प्रकार का एक लड़का था। ही सेक्रीफाइस्ड हिमसेल्फ उसने अपनी जीवन का त्याग कर दिया, अपना बलिदान दे दिया फॉर his honour अपने सम्मान के लिए एंड ग्लोरी और अपने नाम के लिए ऑफ़ his country अपने देश के लिए एंड कल्चर और अपनी संस्कृति के लिए। चलिए अब हम देखते हैं इस पोइम को। 'Tis of a wild colonial boy, Jack Doolan was his name. Tis यानी ये है, हम जो कविता सुना रहे हैं, हम जो बात कर रहे हैं, it is ये है of a wild colonial boy, एक जंगली औपनिवेशिक लड़के के बारे में। Jack Doolan was his name, उसका नाम जैक डूलन था। Of poor but honest parents, गरीब लेकिन ईमानदार माता पिता से ही वॉज़ बॉर्न, वो पैदा हुआ था इन कैसलमेन, कैसलमेन में। आप ये मार्क कर सकते हैं कि जैक डूलन कहाँ पैदा हुआ था, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपसे पूछा जा सकता है। He was his father's only hope, he was वो था his father's अपने पिता की ओनली होप, एकमात्र उम्मीद। His mother's अपनी माँ का ओनली जॉय, एकमात्र खुशी। एंड डियरली और बड़े प्यार से did his parents उसके माता पिता loved this wild colonial boy, इस जंगली औपनिवेशिक लड़के को प्यार करते थे। कोरस, कोरस ये गाता है, तो कोरस वो समूह होता है जो कि कोई गीत गाता है, तो कोरस ये गाता है। कम आओ ऑल my हार्टीज, ऑल सभी, माय मेरे, हार्टीज मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, मेरे जिगर के टुकड़ों, आओ। We will रोम हम घूमेंगे, द माउंटेन्स हाई ऊँचे ऊँचे पहाड़ों में, टुगेदर साथ साथ, we will plunder हम लूटेंगे, टुगेदर we will die साथ साथ हम मर जाएँगे।
ये देखिए एक गीत है ना, आपको कोरस गा रहा है तो ये बैलेड एक गीत होता है। We will wander, हम घूमेंगे ओवर वैलीज, घाटियों में, एंड गैलप, और गैलप होती है घोड़े की टाप, तो घोड़ों पर सवारी करेंगे ओवर प्लेन्स, मैदानों में। एंड we will scorn, और हम तिरस्कार करेंगे ओवर वैलीज, घाटियों के ऊपर, एंड गैलप, और घुड़सवारी करेंगे ओवर प्लेन्स, मैदानों में। He was scarcely sixteen, वो मुश्किल से ही सोलह साल का था, ईयर्स ऑफ एज, सोलह साल की उम्र थी उसकी। When he left, जब उसने छोड़ दिया his father's home, अपने पिता का घर। And through Australia sunny clime, और ऑस्ट्रेलिया की धूप भरी मौसम में अ बुश रेंजर, एक बुश रेंजर मतलब कि एक लुटेरा, एक राहजन did रोम, घूमता था, वो एक राहजन बनकर घूमता था। रोम मीन्स घूमना। ही रॉब्ड, वो लूटता था, those wealthy squatters, उन अमीर जमींदारों को, their stocks, दे उनका ख़जाना, ही did destroy, वो बर्बाद कर दिया करता था। एंड अ टेरर, और एक आतंक और एक डर, टू ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के लिए, was the wild colonial boy, वो जंगली औपनिवेशिक लड़का था। In sixty one this daring youth commenced his wild career. तो इसने अपना जो शुरू किया इन सिक्सटी वन यानी सत्रह सौ इकसठ में, this daring youth commenced, इस साहसी युवक ने कमेंस्ड माने शुरू किया, his wild career, अपना जंगली कैरियर। अब कैरियर को हिंदी में आजीविका बोलते हैं, पेशा बोलते हैं, व्यवसाय बोलते हैं। तो उसने अपना ये जंगली पेशा राहजनी का, लूट का शुरू किया सत्रह सौ इकसठ में। विद अ हार्ट, एक ऐसे हृदय के साथ, that knew no danger, जो किसी खतरे को नहीं जानता था। नो फोमैन, किसी दुश्मन को नहीं जानता था। No foeman did he fear, किसी दुश्मन से वो नहीं डरता था। He stuck up the Benchworth mail coach. He stuck up यानी कि वो घुस गया, चढ़ गया, The Benchworth mail coach में, यानी ये एक ट्रेन है, रेलगाड़ी है, उसके कोच में, उसके डिब्बे में, रेलगाड़ी के डिब्बे में घुस गया एंड रॉब्ड और लूट लिया जग, ये जज साहब हैं मैक एवॉय तो जज मैक एवॉय को उसने लूट लिया। Who trembled जो कांपने लगा, यानी जो जज साहब थे वो कांपने लगे एंड गेव his gold और अपना सोना दे दिया to the wild colonial boy जंगली कॉलोनियल लड़के को। He bade the जज गुड मॉर्निंग उसने जज को शुभ प्रभात कहा and told him to beware और टोल्ड हिम और उसको बताया टू बिवेयर यानी सतर्क रहने के लिए that he would never rob कि वो कभी नहीं लूटेगा a hearty chap that acted on the square. देखिए, ये जो लाइनें हैं, इनको हम दो तरीके से इंटरप्रेट कर सकते हैं कि उसने जज से कहा कि वो नहीं लूटेगा किसी भी, ये H E A R T Y होना चाहिए यहाँ पे, हार्टी मीन्स खुश मिजाज, चैप मने लड़का, that acted जो काम करता था, ऑन the square यानी खेतों पर। तो वो ऐसे किसी, he would never rob, वो कभी नहीं लूटेगा ऐसे किसी खुश मिजाज लड़के को जो खेतों पर काम करता था। तो ये बात जज पे भी लागू हो सकती है, क्योंकि ये जो जज साहब हैं इनके पास सोना कहाँ से आया? इन्होंने भी तो गरीबों को लूटा है ना, वहीं से तो सोना आया और इसीलिए वो इनके सोने को लूट रहा है। तो एक तो वो बिवेयर यानी कि वो चेतावनी दे रहा है जज साहब को कि भाई तुम कभी किसी ऐसे लड़के को, किसी खुशमिजाज लड़के को मत लूटना जो कि खेतों पर काम कर रहा हो। And never to rob a mother, और ना कभी एक माँ को लूटना, ऑफ हर सन, उसके बेटे से, यानी किसी माँ को उसके बेटे से अलग मत करना। Her son and only joy, जो उसका इकलौता, इकलौती खुशी हो, माँ का इकलौता, इकलौती खुशी क्या है? उसका बच्चा। तो किसी माँ को उसके बच्चे से मत छीनना या किसी बच्चे को उसकी माँ से मत छीनना, <clears throat> ये चेतावनी दी उसने जज साहब को। और else you may turn, और एल्स नहीं तो you may turn outlaw, तुम बन सकते हो आउटलॉ यानी राहजन या लुटेरे, like the wild colonial boy यानी जंगली कॉलोनियल लड़के की तरह। अगर तुमने लूटा तो तुम भी एक लुटेरे हो जैसे कि मैं हूँ। तो एक तो ये हुआ।
कि इसने चेतावनी दी वाइल्ड कॉलोनियल बॉय ने जज साहब को कि वो किसी गरीब को ना लूटे, किसी माँ को उसके बच्चे से ना अलग करे, अन्यथा वो भी एक लुटेरे की श्रेणी में ही आ जाएगा। वो जज नहीं, वो खुद भी एक लुटेरा ही कहलाएगा। या फिर हम इसका दूसरा मीनिंग ये निकाल सकते हैं कि वाइल्ड कॉलोनियल बॉय ने जज साहब से कहा कि मैं नहीं लूटूँगा किसी भी ऐसे आदमी को जो कि खेतों में काम करता हो, किसी भी किसान को, किसी भी गरीब आदमी को। तो देखिए that he would never rob a hearty chap that acted on the square. तो यहाँ ये भी इसका मीनिंग है, मतलब दोनों मीनिंग साथ साथ चलेंगे, आप दोनों तरीके से लिख दीजिएगा अगर एक्सप्लेनेशन के लिए आता है आपके लिए, तो इसके दोनों मीनिंग हो सकते हैं। वो खुद भी ये कह रहा है कि मैं किसी गरीब को नहीं लूटूँगा जो खेतों में काम करता हो, मैं किसी माँ को नहीं लूटूँगा, माँ से उसके बच्चे को नहीं छीनूँगा या बच्चे से उसकी माँ को नहीं छीनूँगा, तो मैं ऐसा कोई काम नहीं करूँगा। और एल्स या नहीं तो you may turn outlaw. You यहाँ पे ये भी अर्थ हो सकता है कि बच्चे से never rob a mother of her son, तो माँ को अगर बच्चे से अलग कर दिया गया तो वो जो बच्चा है ही मे टर्न आउटलॉ, तो आप उस लड़के को आउटलॉ बनाएँगे, आप उस लड़के को लुटेरा बनाएँगे, जैसे कि वाइल्ड कॉलोनियल बॉय बन गया, like the wild colonial boy. तो इस वाइल्ड कॉलोनियल बॉय की तरह ही वो बच्चा भी, वो बेटा भी जिससे उसकी माँ को अलग कर दिया गया हो, वो भी एक लुटेरा बन सकता है, वो भी एक लुटेरा बन जाएगा। तो ये दोनों मीनिंग यहाँ पर आप निकाल सकते हैं। वन डे, एक दिन, ही वॉज राइडिंग, वो घुड़सवारी कर रहा था, द माउंटेन साइड अलोंग, पहाड़ों की तरफ, पहाड़ों के आसपास वो एक दिन घुड़सवारी कर रहा था। ए लिसनिंग, ध्यान से सुन रहा था, टू द लिटिल बर्ड्स, छोटी छोटी चिड़ियों को, देयर प्लीजेंट लाफिंग सॉन्ग, उनका खुशनुमा हंसता हुआ गीत। तभी क्या हुआ? थ्री माउंटेन माउंटेड ट्रूपर्स, तीन घुड़सवार सैनिक, रोड अलोंग, उधर से गुजरे। उनके नाम क्या थे? कैली, डेविस एंड फिट्ज़रॉय। तो ये आपको तीनों मार्क करने हैं, तीनों घुड़सवारों के, तीनों ट्रूपर्स के नाम याद रखने हैं। ये आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है। आपको तीन नाम ये दे दिए जाएँ और चौथा कोई अलग से नाम दे दिया जाए और आपसे क्वेश्चन पूछा जाए which of these was not a trooper, तो आपको ये याद रखने हैं। तो ये तीन उधर से घुड़सवारी करते हुए निकले सैनिक। They thought that they would capture him. They thought उन्होंने सोचा दैट कि they would capture him, वो उसको पकड़ लेंगे। The wild colonial boy, उस जंगली औपनिवेशिक लड़के को। सरेंडर now, surrender करो। जैक डूलन, सरेंडर करो। You see, तुम देख रहे हो। देयर्स थ्री टू वन, तुम अकेले हो और हम तीन हैं, तीन के सामने एक हो या एक के सामने तीन हैं। सरेंडर you, तुम सरेंडर करो Jack Doolan. You daring highwayman, तुम डेयरिंग यानी साहसी लुटेरे, सरेंडर करो। ही ड्रू अ पिस्टल, उसने एक पिस्टल निकाल ली। फ्रॉम his belt, अपनी बेल्ट से। And shook the little toy, और इस छोटे से खिलौने को हिलाया। I will fight, मैं लड़ूँगा, बट not surrender, लेकिन सरेंडर नहीं करूँगा, आत्मसमर्पण नहीं करूँगा। Said the wild colonial boy, wild colonial boy ने कहा। ही फायर्ड अ ट्रूपर, उसने एक फायर कर दिया ट्रूपर कैली के ऊपर। And brought him to the ground, और उसको ज़मीन पर गिरा दिया। एंड इन रिटर्न, और बदले में, फ्रॉम डेविस, डेविस से, ये जो दूसरा वाला ट्रूपर है उसने क्या किया, from Davis received a mortal wound, उसने डेविस से प्राप्त किया एक घातक घाव। यानी वाइल्ड कॉलोनियल बॉय ने केली के ऊपर फायर किया तो बदले में डेविस ने वाइल्ड कॉलोनियल बॉय के ऊपर फायर किया और उसको बड़ा ख़तरनाक घाव लगा। ऑल शटर्ड, सब कुछ बिखर गया। Through the jaws he lay, through the jaws यानी मुंह के बल, है ना, ही ले वो पड़ा हुआ था, लेटा हुआ था। स्टिल फायरिंग, अभी भी फायर कर रहा था, गोली चला रहा था। एट फिट्जरॉय, जो तीसरा ट्रूपर है, तीसरा सिपाही है, उसके ऊपर। एंड that's the way, और इस तरीके से दे कैप्चर्ड हिम, उन्होंने उसको पकड़ लिया। The wild colonial boy, जंगली औपनिवेशिक लड़का, तो अंत में वो पकड़ा गया। एग्ज़ाम में कई बार इस पोइम की क्रिटिकल एप्रिसिएशन आई है, या फिर ऐसे पूछा जाता है कि account for The Wild Colonial Boy as a revolutionary poem, तो आपको क्या लिखना है उसमें देखते हैं। क्रिटिकल एप्रिसिएशन एक बार पढ़ लेते हैं।
तो स्टार्टिंग तो आप किसी भी आंसर की इंट्रोडक्शन से ही करते हैं। हेडिंग डालना ना डालना ये आपके ऊपर है, इंट्रोडक्शन हेडिंग आप डालें या ना डालें, लेकिन जब शुरुआत करते हैं आप किसी लॉन्ग आंसर की तो जो शुरू के सेंटेंसेस होते हैं वो इंट्रोडक्टरी होते हैं। तो यहाँ भी पहले आप इंट्रोडक्शन देंगे। W C Wentworth's The Wild Colonial Boy, तो डब्ल्यू सी वेंटवर्थ की जो कविता है Wild Colonial Boy is a revolutionary poem, वो एक क्रांतिकारी कविता है। इन विच, जिसमें कि the poet glorifies, कवि मतलब तारीफ करता है अ हाईवे यूथ, एक लुटेरे युवक की, नेम्ड जैक डूलन, जिसकी, जिसका कि नाम जैक डूलन है। इन this reference, इस संदर्भ में, it would be interesting, ये बड़ा रोचक होगा, टू नोट, जानना, that Wentworth's फादर, कि वेंटवर्थ के खुद के जो पिता थे, वॉज अ हाईवे मैन, वो खुद भी लुटेरे थे। तो जो पोइट है हमारा वेंटवर्थ, उसके पिताजी खुद भी लुटेरे थे। Wentworth advocated an elected assembly, Wentworth ने वकालत की एन इलेक्टेड असेंबली, एक चुनी हुई सभा की, for New South Wales, New South Wales के लिए। ये अंग्रेज़ों की कॉलोनी थी, अंग्रेज़ों का एक उपनिवेश था, अंग्रेज़ों का राज था उस पर। तो उसने वकालत की कि यहाँ लोगों के द्वारा, ख़ुद के द्वारा शासन किया जाए। The poem shows, ये कविता दिखाती है, हाउ, कैसे, ब्रेव यूथ्स, बहादुर युवक, आर फोर्स्ड, बाध्य किए जाते हैं, टू रिवोल्ट, क्रांति करने के लिए, विद्रोह करने के लिए, एंड फॉलो, और वो चल पड़ते हैं, अनलॉफुल एक्टिविटीज़, यानी वो करने लगते हैं गैर कानूनी काम। When justice is not done, जब न्याय नहीं किया जाता, to common people, common poor people, यानी गरीब आम आदमी के साथ। The poems become universal, ये जो पोएम है, यहाँ पोएम्स में एस नहीं लगना चाहिए, बिकम में लगना चाहिए एस। The poem becomes, तो ये जो कविता है बन जाती है सार्वभौमिक। If we think, अगर हम सोचें, of our misguided tribal youths, जो हमारे मिसगाइडेड ट्राइबल यूथ्स, यानी मैंने अभी जब पोएम पढ़ रहे थे हम, तो मैंने बात की थी ना कि हमारे देश में भी बहुत सारे आदिवासी युवा हैं, ट्राइबल माने आदिवासी, यूथ्स युवा, जो कि मिसगाइडेड हैं, मिसलेड हैं, जो कि अपना रास्ता भटक गए हैं, तो भटके हुए युवा हैं वो। उनको भी ऐसा लगता है कि जो देश की सरकार है वो उनके अधिकारों का अतिक्रमण कर रही है, जंगलों को काट रही है, जंगलों पे अपना राज कर रही है, जबकि उनको लगता है कि जो जंगल हैं वो उनकी प्रॉपर्टी हैं, उस पर भारत सरकार का कोई हक नहीं है। तो इसलिए वो हमेशा सरकार के ख़िलाफ़ खड़े रहते हैं बंदूक लेकर। तो इसीलिए ये जो कविता है, ये हमारे यहाँ भी लागू होती है। बहुत सारे युवक हैं हमारे देश में जो ऐसा ही सोचते हैं। तो the poem becomes universal, ये जो कविता है वो सार्वभौमिक बन जाती है। If we think, अगर हम सोचें, of our misguided tribal youths, हमारे जो रास्ता भटके हुए आदिवासी नौजवान हैं, एज वाइल्ड कॉलोनियल बॉयज़, उनको भी हम अगर जंगली औपनिवेशिक लड़के माने। लेकिन अब उनको शायद ये चीज़ समझ में नहीं आती कि जो भारत का संविधान है वो तो सभी को समान अधिकार देता है। जितने भी आदिवासी हैं या किसी भी वर्ग के लोग हों भारत के, उनको समान अधिकार प्राप्त है। बल्कि आदिवासी वर्ग के लिए तो रिजर्वेशन भी है और और भी बहुत सारी अलग से सुविधाएँ हैं उनकी शिक्षा के लिए। सरकार ने आज़ादी के बाद से बहुत सारे काम किए हैं भारत सरकार ने, तो उनको शायद ये चीज़ समझ में नहीं आती या फिर कहीं ना कहीं किसी न किसी ने उनको मिसगाइड किया हुआ है। तो चलिए हम आगे देखते हैं अपनी पोइम को। Criminals not born but made. ये जो क्रिमिनल्स होते हैं, अपराधी होते हैं, वो पैदा नहीं होते बल्कि बनाए जाते हैं। अगर आप समाजशास्त्र के स्टूडेंट हैं, सोशियोलॉजी अगर आपने पढ़ा है, तो वहाँ पर एक चैप्टर ये रहता है कि अपराधी पैदा होते हैं या बनाए जाते हैं। इस पर बहुत बड़ा डिस्कशन है सोशियोलॉजी में। तो कुछ समाजशास्त्रियों का मानना है कि जो अपराधी हैं वो पैदाइशी होते हैं, उनके दिमाग की बनावट इस तरीके की होती है कि उन्हें आप कैसी भी परिस्थिति में रखिए वो आगे चलकर अपराधी ही बनेंगे। और कुछ समाजशास्त्री कहते हैं कि नहीं, परवरिश ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। जिन बच्चों को अच्छी परवरिश नहीं मिलती, जिनके परिवार टूटे हुए होते हैं, जिनको मतलब ऐसा एनवायरनमेंट मिलता है अपराधियों वाला, तो वो आगे चलकर अपराधी बन जाते हैं। तो यहाँ भी हम देखते हैं कि अपराधी पैदा नहीं होते बल्कि बनाए जाते हैं। W C Wentworth The Wild Colonial Boy, W C Wentworth की कविता वाइल्ड कॉलोनियल बॉय कन्फर्म्स, इस बात को कंफर्म करती है, साबित करती है this view point, इस दृष्टिकोण को, दैट के क्रिमिनल्स are not born, अपराधी पैदा नहीं होते, बट मेड बाय सर्कमस्टांसेस, बल्कि बनाए जाते हैं परिस्थितियों के द्वारा, एंड इनजस्टिस, और अन्याय के द्वारा, डन टू देम, जो उनके साथ किया जाता है। Wentworth deals with this theme, Wentworth इस थीम का वर्णन करता है इन this poem, इस कविता में, एंड his other poem, और उसकी दूसरी एक और कविता है बोल्ड जैक डोनाहू।
इसमें भी यही थीम है। अकॉर्डिंग टू सम स्कॉलर्स, कुछ विद्वानों के अनुसार The Wild Colonial Boy may be treated, Wild Colonial Boy को माना जा सकता है एज द सेकेंड पार्ट, दूसरा भाग ऑफ the poem, Kavita bold Jack Donahue का, जो बोल्ड जैक डोनाहू उसकी कविता है उसका दूसरा भाग वाइल्ड कॉलोनियल बॉय को माना जा सकता है। Jack Donahue was sent for seven long years, Jack Donahue को सात लंबे साल तक भेजा गया था in New South Wales, New South Wales में to wear a prisoner's chain, यानी, अ, जो कैदियों की जो बेड़ियाँ होती हैं उन्हें पहनने के लिए, जस्ट फॉर फाइव पाउंड्स, केवल इसलिए कि उसने पाँच सौ पाउंड का अपराध किया था, कोई चोरी की थी या लूटा था। ही एस्केप्स, वो बचकर निकल जाता है, and becomes a highwayman, और एक लुटेरा बन जाता है, to create danger to all, और सभी के लिए वो खतरा पैदा कर देता है। ही डाइज, वो मर जाता है, फाइटिंग, लड़ते हुए, ब्रेवली, बहादुरी से, फॉर his cause, अपने कारण के लिए यानी अपने उद्देश्य के लिए। ही क्लोजेस, वो बंद करता है, his mournful eyes, अपनी दुखी आँखें, सेइंग, कहते हुए, कन्विक्ट्स ऑल, यानी, अ, बोथ लार्ज एंड स्मॉल, मतलब कि सभी अपराधी हैं, कन्विक्ट्स माने अपराधी, ऑल सभी हैं, बोथ दोनों, लार्ज एंड स्मॉल, चाहे कोई बड़ा हो चाहे छोटा हो, से प्रेयर्स, प्रार्थना करना, फॉर डोनाहू, डोनाहू के लिए, तो ये कहता हुआ वो मर जाता है। In The Wild Colonial Boy, और इस कविता वाइल्ड कॉलोनियल बॉय में द पोएट इंट्रोड्यूसेस, जो कवि है वो हमें परिचित कराता है अ कॉलोनियल बॉय, एक औपनिवेशिक लड़के से, नेम्ड जैक डूलन, जिसका नाम जैक डूलन है, हुज पेरेंट्स, जिसके माता-पिता वर थे पुअर, गरीब, बट ऑनेस्ट, लेकिन ईमानदार। Jack Doolan was the only hope, Jack Doolan एकमात्र उम्मीद था, एंड जॉय, और खुशी था, टू his parents, अपने माता-पिता के लिए, who loved him the most, जो उसको सबसे ज़्यादा प्यार करते थे। नाउ कोरस टेल्स अस, अब कोरस हमको बताता है that Jack was scarcely fifteen, कि जैक मुश्किल से ही पंद्रह साल का था, when he began, जब उसने शुरू कर दिया, टू रॉब, लूटना, दोज, उनको, वेल्दी, अ, यानी जो धनवान थे, हु हैड अनलॉफुली ऑक्यूपाइड, जिन्होंने गैर कानूनी ढंग से, अ, आधिपत्य कर लिया था, लैंड्स, ज़मीनों पर, ऑफ द पुअर, गरीबों की। ही बिकेम अ टेरर, वो एक आतंक बन गया, टू ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के लिए। ही रॉब्ड द जज, उसने जज को लूटा, who gave his all gold to him, जिसने अपना सारा सोना दे दिया उसको।
वन डे एक दिन when he was alone जब वो अकेला था थ्री सोल्जर्स तीन सैनिकों ने अटैक्ड हिम उस पर आक्रमण किया and asked him to surrender और उससे मतलब समर्पण करने को कहा। बट he fought bravely लेकिन वो बहादुरी से लड़ा एंड डाइड और मर गया लाइक अ हीरो एक हीरो की तरह फॉर क्योंकि ही हेटेड उसको नफरत थी टू बी अ स्लेव गुलाम बनने से बाउंड इन आयरन चेन्स जो कि लोहे की जंजीरों में जकड़ा हुआ हो। नेक्स्ट है development of thought. It is the story of a wild colonial boy. ये एक कहानी है जंगली औपनिवेशिक लड़के की नेम्ड जैक डूलन, जिसका नाम जैक डूलन था। His parents were poor but honest. उसके माता पिता गरीब थे लेकिन ईमानदार थे। He was born in Castlemaine. वो कैसलमेन में पैदा हुआ था। He was his father's only hope. वो अपने पिता की एकमात्र उम्मीद था। His mother's only Joy. अपनी माँ की एकमात्र खुशी था। His parents loved him very much. उसके माता पिता उसको बहुत प्यार करते थे। Jack Doolan the wild colonial boy was scarcely sixteen. वो मुश्किल से सोलह साल का था, sixteen years of age when he left his father's home, जब उसने अपने पिता का घर छोड़ दिया एंड रेन थ्रू और दौड़ने लगा ऑस्ट्रेलिया सनी क्लाइम, ऑस्ट्रेलिया की धूप से भरी हुई जलवायु में एज एन एस्केप्ड क्रिमिनल, एक छूटकर भागे हुए अपराधी की तरह। ही रॉब्ड, वो लूटता था, those wealthy people, उन अमीर लोगों को, who had unlawfully occupied, जिन्होंने गैर कानूनी ढंग से मतलब आधिपत्य कर लिया था, छीन लिया था लैंड्स ऑफ द पुअर, गरीबों की ज़मीन को। जैक डूलन बिकेम, जैक डूलन बन गया अ टेरर टू ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के लिए एक आतंक। Jack Doolan the wild colonial boy, इस औपनिवेशिक लड़के जैक डूलन ने बिगिन शुरू किए his unlawful activities, अपने गैर कानूनी क्रियाकलाप इन 1761, 1761 में, जैसा कि पोएम में दिया हुआ है। He was a daring boy, वो एक साहसी लड़का था, who was not afraid of, जो कि नहीं डरता था, एनी डेंजर और एनिमी, किसी भी ख़तरे से या किसी भी दुश्मन से। वंस ही लूटेड, एक बार उसने लूटा, a mail coach in which जज मैकवॉय वॉज ट्रैवलिंग, जिसमें कि एक उसने एक रेलगाड़ी के डिब्बे को लूटा जिसमें कि जज मैकवॉय यात्रा कर रहे थे। सीइंग जैक, जैक को देखकर द जज ट्रेम्बल्ड, जज कांपने लगा, एंड हैंडेड ओवर, और उसने दे दिया ऑल ऑफ his gold, अपना सारा सोना, टू जैक डूलन, जैक डूलन को। जैक डूलन सैल्यूटेड, जैक डूलन ने सैल्यूट मारा द जज, जज को, बिडिंग हिम गुड मॉर्निंग, उसको गुड मॉर्निंग कहते हुए, एंड वार्न्ड, और चेतावनी दी, नॉट टू टीज, कि वो परेशान ना करे, हैप्पी पीपल, खुश मिजाज लोगों को, and only sons of poor parents, और गरीब माता पिता के इकलौते लड़कों को। अदरवाइज नहीं तो द जज टू वुड बिकम वो जज भी बन जाएगा no better than the wild colonial boy यानी इस औपनिवेशिक जंगली लड़के से नो बेटर कोई बेहतर नहीं रहेगा, यानी उसके जैसा ही बन जाएगा। वन डे एक दिन when Jack Doolan the wild colonial boy was riding the mountain side जब वो Jack Doolan wild colonial boy घुड़सवारी कर रहा था माउंटेन साइड यानी पर्वतों की ओर लॉस्ट खोया हुआ था इन स्वीट एम्यूजिंग सॉन्ग मीठे मनोरंजक गीत में ऑफ़ लिटिल बर्ड्स छोटी चिड़ियों के, तभी थ्री माउंटेन कैवलरी मैन तीन पहाड़ी जो सैनिक थे केम टू अरेस्ट हिम उसको गिरफ़्तार करने आ गए। They were Kelly Davis and Fitzroy उनके नाम थे कैली डेविस और Fitzroy Kelly Davis and Fitzroy asked Jack Doolan the wild colonial boy to surrender तो इन तीनों ने उससे कहा वाइल्ड कॉलोनियल बॉय से आत्मसमर्पण करने को। दे पॉइंटेड आउट उन्होंने इशारा किया, उन्होंने दिखाया दैट के दे वर थ्री वो तीन थे and Jack Doolan the wild colonial boy was alone और जैक डूलन अकेला था। Jack Doolan picked out a pistol Jack Doolan ने एक पिस्तल निकाली फ्रॉम his belt अपनी बेल्ट से एंड डिक्लेयर्ड और घोषणा कर दी he would fight but not surrender कि वो लड़ेगा लेकिन आत्मसमर्पण नहीं करेगा। Jack Doolan fired at Kelly Jack Doolan ने केली पर फायर किया एंड किल्ड हिम और उसको मार डाला। बट लेकिन इन रिटर्न बदले में Davis gave him a deadly wound Davis ने उसको एक ख़तरनाक घाव दिया। Jack Doolan still fired Jack Doolan ने अभी भी फायर किया फिट्जरॉय के ऊपर बट they arrested him लेकिन उन्होंने उसको गिरफ़्तार कर लिया। Chorus calls his friends Chorus अपने मित्रों को बुलाता है to walk over high mountains ऊँचे पहाड़ों पर चलने के लिए to work in a group एक समूह में काम करने के लिए टू लूट टुगेदर साथ साथ मिलकर लूटने के लिए डाई ऑल्सो और साथ में मर जाने के लिए। दे विश उनकी इच्छा है टू वॉन्डर घूमने की ओवर वैलीज घाटियों में एंड राइड फास्ट और तेज़ी से घुड़सवारी करने की ओवर प्लेन्स मैदानों में। दे स्कॉर्न उनको नफरत है टू लिव रहने से इन स्लेवरी गुलामी में बाउंड डाउन बंधे हुए विद आयरन चेन्स लोहे की जंजीरों से।
लैंग्वेज एंड स्टाइल अब देखते हैं कि इस पोइम की लैंग्वेज और स्टाइल कैसी है। The poem is composed in simple language ये जो कविता है लिखी गई है साधारण भाषा में एंड ग्रीक स्टाइल और यूनानी शैली में। कोरस is used chorus का प्रयोग किया गया है टू स्ट्रेस जोर देने के लिए the point इस बात पर that Jack Doolan is not a criminal कि जैक डूलन एक अपराधी नहीं है। He is one of those youths वो उन युवाओं में से एक है who worship जो पूजा करते हैं लिबर्टी आज़ादी की एंड स्टैंड एंड स्टैंड और खड़े हो जाते हैं अगेंस्ट खिलाफ इनजस्टिस अन्याय के एंड एक्सप्लॉयटेशन और शोषण के। The poem glorifies ये जो कविता है वो ग्लोरीफाई करती है, तारीफ़ करती है ग्रीक हीरोइज्म यूनानी हीरोइज्म की, जहाँ हीरो की, एक नायक की पूजा की जाती थी तो यूनानी नायकवाद को वो ग्लोरीफाई करती है ऑफ डाइंग विद ग्रेस शान के साथ मर जाने की rather than living in disgrace बजाय जो डिसग्रेस माने इंसल्ट अपमान के साथ जीवित रहने की। तो अपमान के साथ जीवित रहने की बजाय शान से मर जाने की जो हीरोइज्म है, नायकवाद है, उसको ग्लोरीफाई करती है। तो आप इसमें एक हेडिंग चाहें तो लास्ट में और कंक्लूज़न का डाल सकते हैं और उसमें लिख सकते हैं दैट कंक्लूडिंगली या फिर हेडिंग मत डालिए, एक लास्ट सेंटेंस ज़रूर लिख दीजिए। जैसे ये अचानक से ख़त्म की है ना बुक में इसको क्रिटिकल अप्रिसिएशन को तो आपको अपने आंसर में अचानक से ख़त्म नहीं करना। एब्रप्ट एंडिंग अच्छी नहीं मानी जाती किसी भी आंसर की। तो आपको कंक्लूडिंगली एक सेंटेंस ज़रूर लिखना चाहिए, एक दो सेंटेंस जो भी आप लिख पाएँ। Concludingly we can say that this is a perfect poem which gives us a message that if uh, there is injustice in society, there is a possibility for the youth of being misled. तो दो तीन, चाहे मैंने काफ़ी लंबा कर दिया सेंटेंस को, आप छोटे छोटे सेंटेंस बना लीजिए कि ये जो पोइम है वो अपने आप में एक परफेक्ट पोइम है, साथ में हमको मैसेज देती है कि अगर समाज में अन्याय होगा तो जो युवा वर्ग है वो भटक सकता है और वो अपराधी बन सकता है। तो इस तरीके से आप उसको कंक्लूड कर सकते हैं। अब ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।